ओम शांति। आप सभी को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएँ। पूरा देश मकर संक्रांति का उत्सव मना रहा है। इसके पीछे बड़ी गहरी यादगारें हैं। पुण्य प्रदायक फल कहा जाता है। चारों ओर कड़कती सर्दी है। सूर्य के दर्शन काफी दिन हो गए नहीं हुए। आज के दिन वो थोड़ा सा दिखता है। लोग अपने घरों से निकलकर सफर करते हुए, तीर्थ यात्राओं करते हुए गंगा और नदियां या गंगा सागर के पास जाते हैं, वहां डुबकियां लगाते हैं ठंड में, इतनी सर्दी में। फिर दान करते हैं और दान भी ऐसी चीज करते हैं, तिल दान करते, खिचड़ी दान करते हैं, गुड़ दान करते हैं। फिर अग्नि जलाकर कुछ चीजें उसमें डालते हैं और उसके चारों ओर डांस वगैरह होता है। पतंगे भी उड़ाते हैं। बहुत गहरा महत्व है, पर हर बार ऐसा ही करते हैं, फिर जीवन में उदासी आ जाती है। तो इसके ऊपर कुछ कहावतें भी हैं, उसकी भी चर्चा करेंगे। हम जब छोटे थे घर में तो मुझे बताया, मेरा हाथ पकड़ के मेरी माँ कराती थी कि तिल डाल अग्नि में, कह रहे तिल सड़े पाप झड़े। कितना आसान है ना, पाप आप करो, तिल अग्नि में डाल दो, तिल सड़ेगा, आपके पाप झड़ जाएंगे। बड़ा मजा आता था सुनकर, पाप हम करें, सड़ बेचारा तिल रहा है। गंगा में स्नान कर ले ठंड में। लेकिन ये सारी चीजें जब आध्यात्मिकता में प्रवेश किया और उसके बाद आध्यात्मिकता ने मुझ में प्रवेश किया तो ये चीजें समझ आई। संक्रांति यानी संक्रमण, जब एक ग्रह दूसरे ग्रह में प्रवेश, दूसरी जगह जाके प्रवेश होता है तो उसे संक्रमण या संक्रांति कहते हैं। ग्रह अपनी कक्षा से निकलकर दूसरी कक्षा में जाता है। जैसे सूर्य दक्षिणायन से होकर उत्तरायण में आता है। आपने देखा होगा, कहते हैं लोग सूरज पूरब से उगता है और पश्चिम में ऐसे जाता है, लेकिन सर्दियों में पूरब से उगता हुआ थोड़ा तिरछा सा जाता है और गर्मियों में थोड़ा और उत्तर की तरफ होना शुरू हो जाता है, उत्तरायण। क्या सूर्य इस दिन अपनी दिशा बदलता है। सूर्य ने दिशा बदली और हमारी दशा बदल गई। बड़ा गहरा मीनिंग है साहब।
जब मैं ने इसको जाना और सोच, सोचा और कई बार भाव विभोर हुआ कि ऐसा उत्सव जो सदा उत्साह में लाए, वो सूर्य आग का गोला, वो है ज्ञान सूर्य। जब वो ज्ञान सूर्य परम शक्ति इस धरा पर नीचे आते हैं, उतरते हैं, तो उसको बोलते हैं उत्तरायण। वो जब उतरते हैं, हमारे जीवन में प्रवेश करते हैं, तो हमारी आभा, हमारी रोशनी बढ़ जाती है उसके तेज से। दिशा बदली, स्नान ज्ञान का स्नान करना है। पानी के स्नान से त्वचा साफ हो सकती है। इसका गहरा मीनिंग है कि इतनी कड़कती सर्दी, यानी चारों ओर निराशा हो, एक ऐसी समय, वर्तमान समय ये चल रहा है, आप सबने कोरोना में भी देखा हो, चारों ओर निराशा ही निराशा है, हताशा है, लोग उमंग उत्साह भूल चुके हैं और चारों ओर एक दूसरे से दूरियां बढ़ती जा रही हैं, रिश्तों में, परिवारों में, संबंधों में, सब कुछ ठंडा होता जा रहा है। ऐसे में कोई दोबारा से ठंड में जाए और स्नान ले, नहीं साहब, उस ठंड से निकलकर प्रेम की अग्नि में आना है, योग की अग्नि में आना है परमात्मा के साथ, और परमात्मा की शीतलता को अपनाना है। तो स्नान ज्ञान का स्नान। और जब हमारे जीवन में खुशी आनी शुरू हो जाती है तो उस खुशी को लोग पतंग उड़ाकर करते हैं। आजकल दिल्ली जैसे शहर में पतंग बैन है, मना करते हैं, और मांझे भी ऐसे हैं गर्दन कट जाती है। साहब, पहले हम तंग हुआ करते थे, तंग रहते थे, परमात्मा हमारे जीवन में आया, पा जब तंग से जुड़ा तो हम पतंग हो। उसने कहा पतंग बनकर उड़ो मेरी श्रीमत की डोर से, और हम पतंग उड़ाने लगे। आपने नोट किया होगा, जब पतंग उड़ती है हवा में जाती है, और जब सब उड़ाते हैं तो आसमान रंग बिरंगा हो जाता है, सबकी नजरें आसमान में हो जाती है। और अगर सब हम ही उमंग उत्साह से उड़ना शुरू करें तो हम सभी पतंग बन जाएंगे। तो आपसे मैं पूछता हूं, आप तंग रहना चाहते हो कि पतंग बनना चाहते हो? अगर पतंग बनना चाहते हो तो अपने जीवन की डोर उसको दे दो, क्योंकि अगर उससे डोर हटी, पतंग कटी, तो नीचे गिरी और पतंग फटी और फिर सब में बटी। हमने भी अपना दिल सब में बांटा हुआ था, कोई कैसे तोड़ता था, कोई कैसे तोड़ता था, सबसे निकाल कर एक उसको जोड़ दिया, उससे जोड़ लिया, उससे जोड़ा, उसको जोड़ा, तो हमारे जीवन में एक नया मोड़ आ गया। दान करते हैं, तिल दान देते, कई बार लगता था मुझे कैसी नियम होंगे कि कोई तिल दान कर रहा है और उसके पाप धुल रहे अभी पहले की क्लास में बताया था, तिल आत्मा की प्रतीक है। छोटा सा सबसे सूक्ष्म अति सूक्ष्म तिल हो। ये जब गुड़ में मिलता है तो मिठास बन जाती है और हम ये बांटते हैं। और तिल को अग्नि में डाल रहे हैं। तिल सड़े पाप झड़े नहीं। तिल यानी आत्मा को आपने गर्म करना है, आत्मा को थोड़ा सा कष्ट देना है और सब कष्टों से हटाने के लिए थोड़ा सा कष्ट देना। जब आपके जीवन में बहुत सारे कष्ट हों तो थोड़ा सा एक कष्ट और दिया जाता है कि मेहनत करो। जब जीवन में खालीपन हो, कुछ है ही नहीं है, तब कहते हैं दान करो। पहले से ही कुछ नहीं है और दान कैसे करें? तो यही तो चीज है। तो आत्मा को थोड़ा सा कष्ट दे। जो बुराइयां अंदर थी, बुराइयों की बैसाखियां लेकर चल रहे थे, उन्हें छोड़ देना, उन्हें अग्नि में दान देना। और जो आपके पास थोड़ी सी अच्छाइयां नाम मात्र की बची है, पुलाव खत्म हो चुका है साहब, खिचड़ी बची है, खिचड़ी जैसे छोटे छोटे गुण कुछ बचे हैं, वो सारे गुण एकत्रित करें और उसको जीवन में लाएं, कार्यान्वित करें और परमात्मा से जोड़ें। स्नान, दान और ज्ञान, अग्नि, तिल दान दिया चारों तरफ। मकर संक्रांति, इस दिन सूर्य मकर दिशा में यानी वृषभ राशि में प्रवेश करता है। तो ये संगम युग की बहुत प्यारी चीज है। बाबा रथ लेता है ब्रह्मा का, नीचे आता है और जब वो दिशा बदलना, राशि बदलना, यानी शिव बाबा ने ब्रह्मा बाबा के बाद गुलजार दादी का जब रथ लिया तो उसी की यादगार। और कितना कोइंसिडेंस है, चौदह या पंद्रह तारीख को मकर संक्रांति मनाते हैं और अठारह जनवरी को प्यारे ब्रह्मा बाबा का अव्यक्त दिवस मनाते हैं। कितने पास पास है, शरीर छोड़ा, ब्रह्मा अव्यक्त हुए, तब शिव बाबा ने दादी का तन लिया। तो उनसे मिलन मनाने को ही संक्रांति। मंदिरों में दान करते हैं और पूरे भारत में इसे मनाया जाता है। कहीं मकर संक्रांति कहते हैं, कोई कहीं केवल पंजाबी में संक्रांत कहते हैं, कहीं बिहू कहते हैं, कहीं पोंगल कहते हैं, कहीं एक दिन पहले लोहड़ी मना लेते हैं। ये सारे के सारे फसल के ऊपर आधारित। फसल, ला शब्द हटा दो, पहले हम फंसे पड़े थे, और भगवान आए, उसने हमें लव दिया या हमारे लिए सौगात लाए, फंसे हुए के लिए कुछ लाए, तो हमारी भी एक फसल तैयार हो गई शुभ कर्मों की। नवरात्रों में भी आपने देखना है, देखा है, वो खेती उगाते, कहते फसल अच्छी हुई है। कर्मों को फसल से जोड़ा गया है। तो जब हमारी फसल उग रही है, हमें पक्का पता है कि इसके फल अच्छे आएंगे। तो इस तरीके से हम मकर संक्रांति लोग नाचते हैं, दान देते हैं और रात को खिचड़ी भिगोकर सुबह बनाते हैं। कहते हैं पो रिद्धी माँ खांदी, मतलब रात को भिगो के फिर सुबह खाई जाती है। संगम युग पर हम भिगो रहे हैं, अपने कर्म इकट्ठे कर रहे हैं। सतयुग में हम उसे बैठकर खाएंगे, दो युग खाएंगे। बोला गया है कि मकर के बाद जो उत्तरायण आता है तो छह महीने को दिन और छह महीने को रात कहा जाता है। कहते हैं देवताओं का दिन छह महीने का होता है, एक छह महीने का दिन और छह महीने। और कहा गया कि इस आज से छह महीने यानी कि आज से देवताओं का दिन शुरू हो गया। वो कहते हैं देवताओं का दिन शुरू हो गया, हम सच में जाग गए हैं परमात्मा को पाकर। हमारा दिन शुरू हुआ और हम देवता की दुनिया में आएंगे, देवत्व को प्राप्त करेंगे। जब इन सब चीजों को हम अपने से जोड़ लें तो हमारे जीवन में परिवर्तन आया है। तो मेरा आप सबसे आग्रह है, निवेदन है, निमंत्रण है कि आप परमात्मा संग ज्ञान स्नान कीजिए, परमात्मा से लेकर औरों को दान कीजिए, परमात्मा की याद की अग्नि में अपनी आत्मा को स्वाहा कीजिए। उसकी बुराइयां स्वाहा होंगी। स्वाहा, स्व को ही तो हमने अग्नि में डालना है, स्व की बुराइयों को ही तो हमने भस्म करना है। परमात्मा दोनों बाहें फैलाकर आपका इंतजार कर रहा है। बस एक दिन मनाया कि सूर्य उत्तरायण हुए। लोग कहते हैं उत्तर भारत में मनाया गया। नहीं साहब, भारत में परमात्मा जब आता है तो हर बात का उत्तर देने के लिए वो स्वयं उत्तरायण में आता है। इस तरीके से हम मकर संक्रांति मनाते। पुनः आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाइयाँ। आप इसे मनाइए नहीं, मनाने के साथ साथ इस जैसा बनिए। आपके जीवन में ही परमात्मा दिशा बदलकर आप में प्रवेश करे, आपके अंदर आए, जीवन के अंदर आपके फैमिली का सदस्य बने और आप आनंद लीजिए, नाचिए, गाइए और मुस्कुराइए, उड़िए और उड़ाइए। ओम शांति।